दोस्तों बहुत स्वागत है आपका Namaste India news में। मैं हूं आपका दोस्तों नवीन शर्मा। हम बात कर रहे हैं अलर्ट एस्ट्रोलॉजी news की। हम बात कर रहे हैं दोस्तों पापमोचनी एकादशी की। तो क्या है पापमोचनी एकादशा, क्या है कथा इसके दिव्य और क्या है पूजन विधि, आइए जानते हैं इस खबर को विस्तार से। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले कहना चाहूँगा, आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें, मोबाइल आइकन दबाएं जिससे अपडेट रहें आप देश के सभी अलर्ट एवं अपडेट खबरों से। दोस्तों पापमोचनी एकादशी की हम बात करें तो पापमोचनी एकादशी जो है आने वाले चैत्र मास की कृष्ण पक्ष की एकादशी को होती है और इस साल पापमोचनी एकादशी इकतीस मार्च रविवार को है और एक अप्रैल को भी है, जो अलग अलग शैव संप्रदाय और वैष्णव संप्रदाय के हिसाब से है, यानी कि दोनों दिन जो है पापमोचनी एकादशी है। एकादशी व्रत सभी पापों को नाश कर मोक्ष द्वार को खोलती है। तो व्रत विधि की यदि हम बात करें तो पापमोचनी एकादशी के दिन भगवान विष्णु की पूजा व्रत होता है। व्रत चौबीस घंटे का होता है। व्रत वाले दिन सूर्य उदय से पहले उठे, स्नान के बाद सूर्य को व केले के पेड़ को जल चढ़ाएं, व्रत का संकल्प लें, भगवान विष्णु की पूजा करें और भगवान विष्णु को पीले फूल अर्पित करें। पूजा के समय भगवान विष्णु के सामने बैठकर श्रीमद् भागवत का पाठ करें। चाहे तो श्री हरि के मंत्र का जाप भी आप कर सकते हैं। मंत्र होगा ओम हरे नमः या फिर ओम नमो भगवते वासुदेवाय। महत्व की बात करें तो व्रतों में एकादशी का महत्व सबसे अधिक होता है। इसमें भी पापमोचनी एकादशी तो सर्वश्रेष्ठ मानी गई है। शास्त्रों में कहा गया है कि इस कथा को सुनने से सारे पापों को नाश होता है। इस कथा को जो पढ़ता है, जो सुनता है और जो इस दिन व्रत रखता है, उसके सारे पापों का नाश होता है। दोस्तों एकादशी माना जाता है क्योंकि इसे करने से सभी पापों का नाश होता है और इसे करने से धन की प्राप्ति होती है, शरीर का आरोग्य दूर होता है। बात करते हैं कथा की, जिसको सुनने से सभी पापों का नाश होता है और धन की प्राप्ति होती है। दोस्तों राजा मानधाता ने एक समय में लोमेश ऋषि से जब पूछा कि प्रभु यह बताइए कि मनुष्य जो आने जाने और अनजाने में पाप करता है उससे कैसे मुक्ति हो सकती है। राजा मानधाता के इस प्रश्न के जवाब में लोमश ऋषि ने राजा को कहा और कहानी सुनाई कि चैत्ररथ नामक सुंदर वन में च्यवन ऋषि के पुत्र मेधावी ऋषि तपस्या में लीन थे। भगवान विष्णु को कैसे मिला था सुदर्शन चक्र, और ये कथा भी आप जान सकते हैं दोस्तों, आने वाले वीडियो में हम बनाएंगे आपके लिए। फिलहाल हम जानते हैं इस कथा को। इस वन में एक दिन मंजू घोष नाम का अप्सरा की नज़र ऋषि पर पड़ी तो वह उन पर मोहित हो गई और उन्हें अपनी ओर आकर्षित करने हेतु यत्न करने लगी। कामदेव भी उस समय उधर से गुजर रहे थे कि उनकी नज़र अप्सरा पर गई और ये उसकी मनोभावना को समझते हुए उसकी सहायता करने लगी। अप्सरा अपने यत्न में सफल हुए और ऋषि काम पीड़ित हो गए। काम के वश में होकर ऋषि शिव की तपस्या कर व्रत भूल गए और अप्सरा के साथ रमण करने लगे। कई वर्षों के बाद जब उनकी चेतना जागी तो उन्हें एहसास हुआ कि वह शिव की तपस्या से विरत हो चुके हैं। उन्हें इस अप्सरा पर बहुत क्रोध हुआ और तपस्या भंग करने का दोषी जानकर ऋषि ने अप्सरा को पिशाचिनी होने का श्राप दे दिया। श्राप से दुखी होकर वह ऋषि के पैरों पर गिर पड़ी और श्राप से मुक्ति के लिए अनु नहीं करने लगी। अप्सरा की याचना से द्रवित हो मेधावी ऋषि ने उसे विधि सहित चैत्र कृष्ण एकादशी का व्रत करने के लिए कहा। भोग में निमग्न रहने के कारण ऋषि का तेज भी लोप हो गया था, इसलिए ऋषि ने भी इस एकादशी का व्रत किया, जिससे उनका पाप नष्ट हो गया। उधर अप्सरा भी इस व्रत के प्रभाव से पिशाची योनि से मुक्ति हो गई और उसे सुंदर रूप प्राप्त हुआ और वो स्वर्ग के लिए प्रस्थान कर गई। तो दोस्तों, यह थी एक पावन, छोटी और दिव्य कथा, जिसे सुनने से सभी पापों का नाश होता है और साथ ही इस व्रत का प्रभाव भी आपको पूरी तरह प्राप्त होता है। तो इस वीडियो को आप ऐसे शेयर करें ताकि सब लोग जान सके पापमोचनी एकादशी के कब है और साथ ही जो है इसका महत्व के बारे में और इस एकादशी के जो है कथा के और महत्व को समझ सकें। इस वीडियो में इतना ही, फिर आपके लिए उपस्थित होंगे जानकारी के साथ। तब तक के लिए दोस्तों खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। Namaste.